वसई विरार शहर महानगर पालिका दिखावटी कार्य प्रणाली और दोहरी राजनीति पर काम कर रही है। एक तरफ वह नालासोपारा वसई विरार में मैराथन प्रतियोगिता का आयोजन कर वह दिखा रही है कि खेल कितना महत्वपूर्ण है, लेकिन दूसरी ओर विरार के भूमिपुत्र Hardik Patil को, जिन्होंने खेल जगत में सफलता के झंडे गाड़ रखे हैं, उन्हें नजरअंदाज कर रही है। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ शिवानी दुबे और आप देख रहे हैं Mirror Of Truth. जैसा कि आप सभी को पता है, 11 दिसंबर यानी कि कल वसई विरार शहर महानगर पालिका द्वारा नालासोपारा वसई विरार में मैराथन प्रतियोगिता का आयोजन किया जाने वाला है। ऐसे में वसई विरार शहर महानगर पालिका विरार के भूमिपुत्र Hardik Patil को नजरअंदाज कर रही है। आखिर क्या है पूरा मामला और आखिर वसई विरार शहर महानगर पालिका द्वारा किए जाने वाले इस व्यवहार के पीछे की वजह क्या है, हम खुद जानते हैं Hardik Patil से।
मैं लास्ट वीक में अब्रॉड में था, मेक्सिको में आयरनमैन करने के लिए गया था। तभी ये चीज़ की कोई भी जानकारी नहीं थी। जैसे मैं यहाँ पे इंडिया में वापस आ गया तभी पता चला कि बहुत सारे आ, लोगों ने मेरा मुद्दा उठाया कि वो अपेक्षा कर रहे थे कि मुझे महापौर मैराथन में ब्रांड एम्बेसडर या फिर फेस ऑफ the event के रूप में देखा जाए। उसकी चर्चा करते वक्त लीगली हम बहुत सारे लोगों ने नोटिस एप्लीकेशन किया कमिश्नर साहब साहब के पास, हालांकि वो रिजेक्ट करवा दिया, वो अलग बात है। तो उसमें रिजेक्ट करने का ये कारण ऐसा बताया गया कि कमिश्नर साहब की जो सलाहकार टीम है उन्होंने ऐसा बताया कि आयरनमैन जो प्रतियोगिता मैं करता हूँ या इतने सालों से करते आया हूँ वो लीगल नहीं है, वो एफिलेटेड नहीं है। तो उसी कारण से कमिश्नर साहब ने ये प्रोजेक्ट प्रपोजल रिजेक्ट करवा दिया, ऐसे मुझे लगता है। हालांकि मैं उनको सलाह, जो सलाहकार है कमेटी मेंबर्स है, मैराथन कमेटी मेंबर्स, उनको एक बताना चाहता हूँ कि W T C world triathlon corporation के द्वारा आयोजित किए गए आयरनमैन का आयोजन कर किए जाते हैं और ये सबसे वर्ल्ड में से सबसे बड़ी ट्रायथलॉन एसोसिएशन है। तो कोई भी ये आयरनमैन ये प्रतियोगिता रेगुलर या कॉमन नहीं है, ये बहुत ही अहमियत वाली रेस है तो जो मैं करते आया हूँ। और मुझे ये खुशी मिली कि बहुत सारे फ़ैन फॉलोइंग्स है, उनकी तरफ से प्राइवेट मैसेज आए कि हम आपको वहाँ पे देखना चाहते हैं फेस ऑफ the event के या और ब्रांड एम्बेसडर के रूप में। तो एक बात है कि मुझे नहीं किया गया, उसका दुख दुख से ज़्यादा खुशी है कि लोगों के दिल में मेरे लिए जगह है, वो देख के बहुत अच्छा लगा।
तो ये मैराथन होने जा रहा है, इसमें ना तो अतिथि बनाया गया और ना ही आ, बुलाया गया, लेकिन हमारा हमें ये पता है कि आपको कोल्हापुर में, थाने में, इन सब जगहों पर तो बुलाया जा रहा है, तो वहाँ के लिए लीगल कैसे और यहाँ के लिए ये अवैध कैसे, क्या कहेंगे इस पर?
बिल्कुल सही, मुझे कोल्हापुर में पिछले पाँच छः साल से मैं वहाँ पे ब्रांड एम्बेसडर हूँ। अभी पिछले हफ्ते ही बहुत बड़ी एक मैराथन हुई, लोकमत ने आयोजित की थी ठाणे में, वहाँ पे भी मैं ब्रांड एम्बेसडर था। आ, वैसे पुणे में भी है, बेंगलोर में, वैसे बहुत सारे सिटी में, आउट ऑफ स्टेट भी मुझे मैराथन आयोजित करते हैं, वहाँ पे ब्रांड एम्बेसडर, मेंटोर या फिर फेस ऑफ the event करके बुलाया जाता है। तो वो पता नहीं कि इन लोगों को जो कमेटी है मैराथन कमेटी, उनको क्या प्रॉब्लम है, या उनकी अपेक्षा ये रहेगी कि हार्दिक पाटिल के जो रिकॉर्ड्स है, चार नेशनल रिकॉर्ड है, तीन एशिया रिकॉर्ड है, उसके और ज़्यादा चाहिए तभी मैं वहाँ पे उस क्राइटेरिया में बैठ सकूँ, ऐसा माना जा सकता है। ये मैं बात बोलना चाहूँगा यहाँ पे।
जैसा कि आपको पता है कि ये जो वसई विरार शहर महानगर पालिका द्वारा मैराथन का आयोजन किया जा रहा है, अब हमारा ये कहना है कि वसई विरार शहर महानगर पालिका दोहरी कार्यप्रणाली और दोहरी राजनीति पे काम कर रही है। एक तरफ तो वो खिलाड़ियों को प्रोत्साहित कर रही है कि वह आगे बढ़ें और प्रतियोगिता में बढ़ चढ़कर हिस्सा लें, लेकिन दूसरी जगह ही जो विरार, जो कि उनके यहाँ के भूमिपुत्र हैं, आप आपके साथ ऐसा व्यवहार और आपको एक तरीके का जो सम्मान देना चाहिए वो उनके द्वारा नहीं दिया जा रहा है। तो हमारा सवाल ये है कि वसई विरार शहर महानगर पालिका यहाँ के खिलाड़ियों के लिए आखिर क्या कर रही है, आप क्या कहेंगे इस पर?
बिल्कुल सही बोला आपने कि हम मैं, मैं चाहे मैं रहूँ या मेरे अलावा और भी पाँच छः खिलाड़ी है जो अपने अपने क्षेत्र में अपने अपने स्पोर्ट्स में नेशनल मेडलिस्ट है, नेशनल इंटरनेशनल इवेंट अटेंड कर चुके हैं। मुझे छोड़ो उनको भी नहीं बुलाया गया या उनका भी सम्मान नहीं किया। हम सम्मान के लिए नहीं बात करेंगे, लेकिन एक अपेक्षा होती है। मेरे अलावा भी जो नेशनल प्लेयर है उनको भी पता नहीं चला कि कभी मैराथन मैराथन के लिए ब्रांड एम्बेसडर को सिटी के बाहर का या फिर स्टेट स्टेट में जो ब, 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 बहुत सारे स्पोर्ट्स में जो जिन्होंने नाम वसई विरार का किया है उनको बुलाना चाहिए था, वो नहीं किया। मतलब मैं ये नहीं बोलूँगा कि मुझे ही बुलाना चाहिए था या मेरी ही रिकॉर्ड्स है। मेरे अलावा वसई तालुके में बहुत सारे ऐसे खिलाड़ी है जिनकी भी ये जगह पे उनकी चुन मतलब चुने जा सकते थे। वो दुख की बात है।
वसई विरार में दूसरा भी मुद्दा चल रहा है, जैसे आपका जो मामला चल रहा है, जो कि अभी कोर्ट कचहरी और ये सब के भी चक्कर आप काटे काट रहे हैं, तो कहीं ऐसा तो नहीं कि व्यक्तिगत तौर पर आप ये सारी चीज़ें कर रहे हैं और यहाँ की सत्ताधारी पार्टी के खिलाफ आप खड़े हैं, उस वजह से आपको नज़रअंदाज किया जा रहा है इस मैराथन में?
आ, मुझे नहीं लगता ये कारण हो सकता है कि मुझे नज़रअंदाज किया गया है, क्योंकि ये स्पोर्ट्स इवेंट है और यहाँ के सत्ताधारी पार्टियों का इसमें कोई इन्वॉल्वमेंट डायरेक्टली नहीं दिख रहा है। रही बात कि जो कोर्ट कचहरी चालू है वो तो चाल चलते आया है, चलते रहेगा। उसकी और इसकी मुझे नहीं लगता ये लोग मिक्स कर रहे हैं, पर पता नहीं ये भी कारण हो सकता है। वो तो जो डिसीजन टेकर है उनको ही उनसे उनसे ही हमें पता चल सकता है।
तो ये थे हमारे साथ हार्दिक पाटिल। अब हमारा ये भी कहना है कि आ, कुछ दिनों पहले जब ये मुद्दा तुल पकड़ रहा था और हार्दिक पाटिल जो हैं इन्हें नज़रअंदाज किया गया है वसई विरार शहर महानगर पालिका द्वारा, तो हमने जब इस बारे में आयुक्त से सवाल किया था तो उनका ये कहना है कि जो शुरू में यानी कि कोविड काल की वजह से जब कोरोना काल चल रहा था तो मैराथन का आयोजन नहीं किया गया था, लेकिन उसके पहले दो हज़ार उन्नीस, दो हज़ार अठारह इन सभी दरमियान, इन सभी सालों के दरमियान जो लोग इवेंट का आयोजन करते थे उन्हीं के कंधों पर इस साल भी ये जिम्मेदारी सौंपी गई है। तो हमने जब ये पूछा कि आपने जो पुराने लोग हैं उन्हीं को इस इवेंट की या इस प्रतियोगिता को आयोजन करने की जिम्मेदारी क्यों दी, तो आयुक्त का ये कहना था कि अभी मैं नया हूँ, मुझे इस बारे में कुछ पता नहीं, इसीलिए जो पिछले साल जिन्होंने पिछली बार किया था आ, हमें ऐसा सुझाव दिया गया और सुझाव के आधार पर ही हमने ये डिसीजन लिया है। जैसा कि आपने सुना, आयुक्त अनिल पवार लोगों के सुझाव पर कार्य कर रहे हैं। अब यहाँ पर सोचने वाली बात यह है कि अगर एक आईएएस रैंक का अधिकारी लोगों के सुझाव पर कार्य करेगा तो नाला सोपारा वसई विरार जैसे शहर का हाल क्या होगा? और कहीं ऐसा तो नहीं कि आयुक्त अनिल पवार यहाँ के सत्ताधारी पार्टी और कुछ आला अधिकारी और कुछ नेताओं के हाथों की कठपुतली बनकर रह गए हैं, जो कि उनके इशारे पर नाच नाचते नजर आ रहे हैं। खैर, अब करोड़ों का बजट पास करने के बाद देखना ये होगा कि वसई विरार शहर महानगरपालिका द्वारा मैराथन प्रतियोगिता में किस तरीके का आयोजन किया जाता है। आज की इस वीडियो में इतना ही। मैं शिवानी दुबे फिर मिलूंगी आपसे अगली खबर में। तब तक देखते रहें Mirror Of Truth, क्योंकि हम दिखाते हैं सच का आईना।
ऐसी ही और नई खबरें देखने के लिए बने रहें हमारे साथ और सब्सक्राइब करें Mirror Of Truth. वीडियो पसंद आने पर लाइक, कमेंट, शेयर करना ना भूलें।